Hello friends, Meezag Academy के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं महेंद्र बिश्नोई आपका होस्ट और दोस्त। हम पढ़ रहे थे राजस्थान ज्योग्राफी। राजस्थान ज्योग्राफी में का हमने जो सामान्य स्थितियाँ विस्तार था वो कल देखा था। तो आज हम पढ़ेंगे राजस्थान का जो सेकेंड जो प्राचीन कुछ भौगोलिक प्रदेश थे उनकी वर्तमान स्थिति क्या है और उनका वर्तमान नाम क्या है। ये हमारे सामान्य स्थिति में विस्तार में ही आएगा, जो हमारा जो पहला सिलेबस इंडेक्स का जो पहला बिंदु था <clears throat> उसी में आएगा। चलिए देखते हैं आज इसको हम। हाँ, राजस्थान के जिलों के कुछ ऐतिहासिक नाम, प्राचीन क्षेत्र में क्या नाम थे, भौगोलिक क्षेत्र में उनको क्या कहते थे और उनका वर्तमान स्थिति क्या है। तो सबसे पहले हमारा देखते हैं यौधेय। यौधेय क्षेत्र क्या था? गंगानगर व हनुमानगढ़। ये देखिए, जैसा कि आप इसको इमेज में दिख रहा है आपको, यौधेय क्षेत्र ये क्या है? ये स्थित है यौधेय क्षेत्र हनुमानगढ़ और गंगानगर को। हनु इसको हनुमान जिले को भटनेर भी, हनुमानगढ़ जिले को किस एक और किस नाम जानते थे? भटनेर जिले से, भटनेर नाम से भी जानते थे। हनुमानगढ़ जिले को एक और किस नाम से जानते थे? भटनेर जिले से। तो यौधेय क्षेत्र क्या था? यौधेय क्षेत्र था श्री गंगानगर और हनुमानगढ़ का जो क्षेत्र था। उसके बाद में है जांगल प्रदेश। जांगल प्रदेश को कहते थे बीकानेर और उत्तरी जोधपुर। ये जो यहाँ आपको दिख रहा है जांगल प्रदेश, ये क्या है? जांगल प्रदेश है जो बीकानेर और जोधपुर का उत्तरी प्रदेश था। और जो है अही छत्रपुर आपको जो दिख रहा है, अही छत्रपुर, अही छत्रपुर क्या है? ये नागौर का। अही छत्रपुर किसको कहते थे? नागौर को कहते थे। अही छत्रपुर किसको कहते थे? नागौर को। तो पहला, सबसे पहला यौधेय कौन सा है? श्रीगंगानगर हनुमानगढ़। भटनेर जिला कौन सा है? हनुमानगढ़ कहले, भटनेर किसको कहते थे? हनुमानगढ़ को कहते थे। उसके बाद में जांगल प्रदेश, बीकानेर और उत्तरी जोधपुर जो है वो जांगल प्रदेश कहलाता था। और उस जांगल प्रदेश की जो राजधानी थी, इस जांगल प्रदेश की राजधानी थी क्या? अही छत्रपुर। इस जांगल प्रदेश की राजधानी क्या थी? अही छत्रपुर। तो अही छत्रपुर किसकी राजधानी थी? जांगल प्रदेश की। और अही छत्रपुर को अब अब क्या कहते हैं हम? नागौर कहते हैं। उसके बाद में है वल या माल, मांड। ये जो माल नहीं है इसको आप मांड पढ़े, वल या मांड क्या है ये? वल या मांड। तो इसको वल या मांड या जो ये मांड धरा आपको दिख रही है, जो जैसलमेर है, कौन सा जिला है ये? जैसलमेर। तो वल या मांड किसको कहते थे? जैसलमेर को कहते थे। और इसकी जो मांड गायकी है, जब हम राजस्थान की लोक कलाएं पढ़ेंगे तो उसमें मांड गायकी पढ़ेंगे, अल्लाह जिलेबाई और जो उसकी जो मुख्य प्रमुख जो गायक कलाकार कौन थे, तो मांड गायकी कहाँ की फेमस थी? जैसलमेर और उसके आसपास का जो क्षेत्र था वो मांड के लिए कहलाता था। तो मांड या वल किसको कहते थे? जैसलमेर को कहते थे। उसके बाद में है अरावली का एक और नाम था आडावल। आडावल उसको किसको कहते थे? अरावली को कहते थे। अब उसके बाद में है चंद्रावती। चंद्रावती किसका नाम था? सिरोही व आबू का क्षेत्र। ये जो आपको दिख रहा है चंद्रावती, ठीक है। सिरोही जो और जो आबू का जो क्षेत्र था वो क्या कहलाता था? चंद्रावती कहलाता था। उसी के पास आपको ये दिख रहा है जाबालीपुर।
जाबालीपुर क्या था? जालोर का प्राचीन नाम था। क्या नाम था? जाबालीपुर किसका नाम था? जालोर का प्राचीन नाम था। ठीक है, जालोर को ही जाबालीपुर कहते थे। और यहाँ पर जालोर में एक वो जो था चीनी यात्री ह्वेनसांग आया था। क्या नाम था चीनी यात्री का? ह्वेनसांग। ह्वेनसांग आया था चीनी यात्री। उसने अपनी पुस्तक जो उसकी जो ऑटोबायोग्राफी थी सी यू की, सी यू की, ठीक है, ह्वेनसांग ने अपनी जो पुस्तक थी सी यू की, ह्वेनसांग कहाँ आया था? जालोर आया था। और उसने जालोर के भीनमाल को क्या कहा था? पी लो भी लो। जाब जाबालीपुर का नाम था, जालोर का नाम था। जालोर में कौन सा एक आया था? दार्शनिक, चीन का दार्शनिक था ह्वेनसांग, उसने जालोर की यात्रा की थी। ह्वेनसांग ने अपनी पुस्तक सी यू की, कौन सी पुस्तक उसने लिखी थी? सी यू की में भीनमाल को क्या कहा गया है? उसने भीनमाल को सी यू की पुस्तक में पी लो भी लो कहा है। तो जाबालीपुर हो गया। जाबालीपुर किसका नाम था? ऋषि जाबाली की तपोभूमि थी वो, वो जालोर नाम हो गया। और जालोर में यहाँ पर एक यात्रा की थी चीनी यात्री ह्वेनसांग ने, और उसने अपनी पुस्तक सी यू की में भीनमाल को क्या लिखा है? पी लो भी लो। चंद्रावती हो गया, सिरोही है अभी का आबू का क्षेत्र। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। उसके बाद देखते हैं जो है शिवी मेदपाट या प्रागवाट, उदयपुर का जो क्षेत्र था, ये जो आपको दिख रहा है शिवी, तो शिवी मेदपाट या प्रागवाट ये किसका, किस क्षेत्र को कहते थे? उदयपुर को कहते थे। उसके बाद में है गोडवाड़, ये जो लूणी का बेसिन है, गोडवाड़ क्या है? लूणी बेसिन, मतलब यहाँ लूणी नदी बहती है। तो गोडवाड़ प्रदेश में कौन कौन शामिल है? बाड़मेर, जालोर, सिरोही। ठीक है, ये जो आपको यहाँ पर गोडवाड़ क्षेत्र जो आपको दिख रहा है, बाड़मेर, जालोर और सिरोही। गोडवाड़ क्या है? लूणी बेसिन है, यहाँ पर लूणी नदी बहती है। उसके बाद में यहाँ पर मालानी भी एक था स्थित, तो राजा मल्लीनाथ थे, मारवाड़ के जो पहले राजा थे राजा मल्लीनाथ, उनके द्वारा बसाया गया था, उसी के नाम, उन्हीं राजा के नाम पर ये मालानी बसा। मालानी में कौन कौन है? जालोर और बालोतरा के मध्य का भाग मालानी। मालानी कहते हैं ना, मालानी के घोड़े बहुत ज़्यादा फेमस है। तो मालानी क्या है? जालोर और बालोतरा के मध्य का जो भाग है उसको मालानी कहते हैं। मालानी की स्थापना किसके नाम पर हुई? तो राजा मल्लीनाथ थे, जो कि मारवाड़ के प्रथम राजा थे, उनके नाम के स्थान पर उस मालानी की स्थापना हुई। मालानी के घोड़े बहुत ज़्यादा फेमस है। ये हो गया गोडवाड़ बेसिन क्या है? बाड़मेर, जालोर, सिरोही का जो भाग है, और ये क्या है? लूणी बेसिन में स्थित है। उसके बाद में आगे चलते हैं।
तो आगे है हमारा मालवा का क्षेत्र। ये जो क्षेत्र है मालवा, झालावाड़ और प्रतापगढ़ का जो क्षेत्र है वो क्या कहलाता है? मालवा का क्षेत्र कहलाता है। देखिए ये जो नाम है इसको आप सीधे सीधे याद रखने हैं, क्योंकि ये फैक्चुअल क्वेश्चन इस पर बन सकते हैं, ज़्यादा इसमें कोई दिमाग समझने की कोई चीज़ है नहीं, तो आप इनको डायरेक्ट याद रखना है आपको कि जो मालवा का क्षेत्र है वो झालावाड़ और प्रतापगढ़ का जो क्षेत्र है। ये देखिए प्रतापगढ़ यहाँ स्थित था और झालावाड़ यहाँ स्थित, तो ये जो क्षेत्र था ये जो क्या कहलाता था? ये मालवा का क्षेत्र कहलाता था। ठीक है, ये क्या कहलाता था? मालवा का क्षेत्र। उसके बाद में है गिरवा। देखिए उदयपुर के चारों ओर पहाड़ियाँ होने के कारण उदयपुर की आकृति एक तश्तरी बेसिन नुमा जैसी थी। उदयपुर के चारों, उदयपुर जो शहर है उसके चारों तरफ पहाड़ियाँ स्थित थी, तो उसकी आकृति कैसी थी? एक तश्तरी के जैसी, तश्तरी बेसिन जैसी आकृति थी, जिसे स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? तो गिरवा कहा जाता है। तो अगर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए गिरवा किस जिले को कहा जाता है, तो गिरवा किस जिले को कहा जाता है? उदयपुर को कहा जाता है। उदयपुर उसका सही जवाब होगा। उसके बाद में हम देखते हैं भोराट और भोमट के पठार, जो दो है वो। सबसे पहला भोराट का पठार, उदयपुर के गोगुंदा पहाड़ी और राजसमंद के कुंभलगढ़ के बीच का जो पठारी भाग है वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है भोराट। उसको भोराट और भोमट में आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। भोराट, रा में राजसमंद आ रहा है तो राज कुंभलगढ़ पहाड़ी कहाँ स्थित है? कुंभलगढ़ पहाड़ी राजसमंद में स्थित है। तो भोराट को पठार कहाँ स्थित है? उदयपुर के गोगुंदा व कुंभलगढ़ के मध्य का जो पठारी भाग है, ये आपको यहाँ दिख रहा है भोराट, ये यहाँ पर उदयपुर और यहाँ पर राजसमंद। तो उदयपुर की कौन सी पहाड़ी? उदयपुर की तो है गोगुंदा, और राजसमंद की कौन सी है? कुंभलगढ़। उदयपुर के गोगुंदा पहाड़ी और राजसमंद के कुंभलगढ़ का जो बीच का जो पठारी क्षेत्र है वो क्या कहलाता था? वो कहलाता था भोराट का पठार कहलाता था। उसके बाद में भोमट, तो उदयपुर व डूंगरपुर के बीच का जो पहाड़ी भाग है भोमट, ये जो उदयपुर यहाँ स्थित है और यहीं पर डूंगरपुर नीचे स्थित है, तो उदयपुर और डूंगरपुर के नीचे का जो क्षेत्र था वो कहलाता था भोमट। तो आपको इसमें कंफ्यूजन नहीं होना है। भोराट का पठार है वो उदयपुर और राजसमंद के बीच में, और भोमट का पठार है वो उदयपुर और डूंगरपुर, डूंगरपुर के बीच का क्षेत्र है। तो एक बार वापस हम देख लेते हैं, यौधेय क्षेत्र कौन सा था? श्रीगंगानगर हनुमानगढ़, वहाँ पर भटनेर जिले था, भटनेर अभी क्या हो गया? हनुमानगढ़। जांगल प्रदेश बीकानेर और उत्तरी जोधपुर, उसकी राजधानी थी अहिछत्रपुर जो कि हो गई है नागौर। उसके बाद वल या मांड हम कहते थे जैसलमेर को। अरावली का प्राचीन क्या नाम क्या था? अड़ावल। चंद्रावती या सिरोही, सॉरी चंद्रावती किसको कहते थे? सिरोही व आबू के क्षेत्र को कहते थे। उसके बाद शिवी, मेदपाट या प्रागवाट, ये उदयपुर का क्षेत्र था। उसके बाद में था गोडवाड़ बेसिन, तो जो जो लूणी नदी का पास क्षेत्र है या लूणी नदी का बेसिन है, बाड़मेर, जालोर और सिरोही का जो कुछ क्षेत्र है वो गोडवाड़ कहलाता था। उसके बाद मालानी, जालोर और बालोतरा के मध्य का भाग था। उसके बाद मालवा का क्षेत्र हमने देखा, मालवा का क्षेत्र था यहाँ इसमें डूंगरपुर और प्रतापगढ़ के बीच का जो क्षेत्र, सॉरी झालावाड़ और प्रतापगढ़ के बीच का जो क्षेत्र था वो मालवा। फिर गिरवा किसको कहते थे? उदयपुर को। फिर हमने दो पठार देखे, भोराट का पठार और भूमट का पठार। भोराट का पठार क्या था? उदयपुर की गोगुंदा से राजसमंद की कुंभलगढ़ के बीच का क्षेत्र था, और भूमट है वो उदयपुर और डूंगरपुर के बीच का पहाड़ी भाग था। आगे चलते हैं, हम देखते हैं नेक्स्ट उदयपुर। अब देखिए सबसे पहले है वागड़, देखते हैं वागड़। वागड़ क्या है? डूंगरपुर व बांसवाड़ा प्रतापगढ़। ये देखिए यहाँ वागड़ आपको दिख रहा है, यहाँ पर तो है डूंगरपुर, ये जो है बांसवाड़ा और ये है प्रतापगढ़। तो ये जो क्षेत्र था ये क्या कहलाता था? वागड़ कहलाता था। यहाँ पर वागड़ी बोली बोली जाती थी। कौन सी बोली बोली जाती थी यहाँ पर? वागड़ी बोली बोली जाती थी। इस कारण ये क्षेत्र क्या कहलाता था? ये क्षेत्र कहलाता था वागड़। वागड़ क्या है? डूंगरपुर और बांसवाड़ा प्रतापगढ़ जो तीन जिले हैं ये किसमें आते थे? वागड़ में आते थे। अब एक होता है बांगड़, बांगड़ या इसको कह सकते हैं बांगड़। तो शेखावटी और मरु प्रदेश के मध्य की संकड़ी पेटी, ये शेखावटी और ये मेवाड़, इसके बीच का जो क्षेत्र था इसमें पाली, नागौर, सीकर, झुंझुनू ये सब आते थे। तो उसमें ये था बांगड़ प्रदेश। बांगड़ प्रदेश क्या था? शेखावटी और मरु प्रदेश के बीच की जो संकड़ी पेटी थी उसको बांगड़ कहते थे। और वागड़ क्या था? वागड़ क्या है? दक्षिण का। वागड़ दक्षिण का जो क्षेत्र था डूंगरपुर, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़, उसको हम कहते थे वागड़ कहते थे। उसके बाद में शेखावटी और तोरावटी। शेखावटी में तीन जिले शामिल थे, सीकर, चूरू, झुंझुनू। शेखावटी में कौन से जिले शामिल थे? सीकर, चूरू और झुंझुनू। यहाँ पर शेखावत वंश का शासन था। कौन से वंश का वंश का शासन था? शेखावत वंश का। शेखावत वंश का जो शासन था इसको कहते थे शेखावटी। कैसे थे? कौन थे जिले थे जिसमें शामिल? चूरू, सीकर और झुंझुनू। इसी के पास ही तोरावटी। शेखावटी में से सीकर चूरू निकाल देंगे तो जो दो जिले बच गए उनको हम तोरावटी भी कहते हैं, तोरावटी। ठीक है, तो शेखावटी और तोरावटी। तोरावटी में दो जिले शामिल है, सीकर और झुंझुनू। इसको क्यों कहते थे तोरावटी को? तो ये इसमें हमें इसको कहते थे कि तंवर वंश का यहाँ पर शासन था, तो इसको तोरावटी भी कहते थे। ठीक है, फिर आगे चलते हैं हम। तो वापस हम देख लेते हैं एक बार, यौधेय, जांगल प्रदेश, अई छत्रपुर, ये सब प्राचीन नाम है, आपको ये याद ही रखने हैं। मैप्स मैंने आपको इसलिए दर्शाया गया कि मैप में आपको अच्छे से याद, और मैप में कुछ जो चीज़ों के नाम नहीं है वो हम मैप से एक बार पढ़ लेंगे कि मैप में लिखा हुआ है लेकिन यहाँ नहीं लिखा हुआ, तो कौन कौन से ऐसे ज़िले हैं। हाँ, अब है मेवात। सबसे पहले मेवात। मेवात का क्या है, कौन कौन से जिले थे मेवात में शामिल? अलवर और भरतपुर दो जिले मेवात में शामिल थे। जो अलवर और भरतपुर का जो ये क्षेत्र आपको दिख रहा है ना, ये वात, ये जो मेवात, इसमें कौन कौन से दो जिले शामिल थे? अलवर और भरतपुर। और मेवल, अब ये कुछ वर्ड है जो सेम सेम वर्ड है, तो हम आपको इसको देखेंगे क्या है। मेवल, मेवल क्या है? डूंगरपुर और बांसवाड़ा के बीच का जो पहाड़ी भाग है उसको क्या कहते थे? मेवल कहते थे। ये यहाँ पर डूंगरपुर है और ये बांसवाड़ा है, इनके बीच का ये जो हिस्सा था पहाड़ी क्षेत्र, उसको क्या कहा जाता था? उसके, उसको कहा जाता था मेवल। तो एक है मेवात और एक है मेवल। मेवात कहाँ है? उदय, वो जो अलवर भरतपुर का जो क्षेत्र है उसको मेवात कहा जाता था। यहाँ पर मेव जनजाति रहती थी। कौन सी जनजाति? मेव जनजाति यहाँ पर निवास करती थी, इसलिए क्या हो गया? मेवात कहलाया, ठीक है। और मेवल क्या है? डूंगरपुर बांसवाड़ा के बीच का जो पहाड़ी क्षेत्र है वो क्या कहलाता था? मेवल कहलाता था। अब मारवाड़, मेवाड़ और मेरवाड़ा। मारवाड़ तो आप सब जानते ही हो। मारवाड़ ये देखिए जोधपुर संभाग का जो क्षेत्र था, ये जो पूरा क्षेत्र था जोधपुर संभाग का जो क्षेत्र था वो क्या कहलाता था? वो कहलाता था मारवाड़ कहलाता था। फिर मेवाड़, तो मेवाड़ में क्या सम्मिलित था? मेवाड़ में उदयपुर, राजसमंद, चित्तौड़गढ़ और भीलवाड़ा चार जिले जो वर्तमान है वो उस समय के तात्कालीन क्या थे? मेवाड़ थे। तो मारवाड़ क्या है? मारवाड़ था जोधपुर संभाग। मेवाड़ क्या है? उदयपुर, चित्तौड़गढ़, राजसमंद और भीलवाड़ा, ये जो चार जिले हैं, जिले हैं उनको हम सम्मिलित रूप से क्या कहते थे? उनको हम सम्मिलित रूप से मेवाड़ कहते थे। उसके बाद में मेरवाड़ा, मेवाड़ और मारवाड़ के बीच की जो सीमा थी उसको हम कहते थे मेरवाड़ा। मेरवाड़ा में कौन कौन से जिले शामिल थे? मेरवाड़ा में थे अजमेर और राजसमंद। मेवाड़ और मारवाड़ की सीमा, तो एक तो हो गया मेवाड़, फिर है मारवाड़ और मेरवाड़ा। मेरवाड़ा दोनों के बीच की जो थी सीमा थी, कौन कौन से जिले इसमें शामिल थे? अजमेर और राजसमंद इसमें शामिल थे। उसके बाद में हम नेक्स्ट चलते हैं मत्स्य। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट, आप इसको एक बार ध्यान रखना। मत्स्य, अलवर का जो दक्षिणी पश्चिमी भाग था, ये अलवर है, आप इसको एक अलवर मान सकते हैं। ये अलवर का जो ये वाला जो भाग था, दक्षिणी, दक्षिणी पश्चिमी जो भाग था, इसको हम कहते थे मत्स्य। इसकी हम क्या कहते थे? मत्स्य। और इसकी राजधानी थी बैराठ। बैराठ जो अभी जयपुर में स्थित है, जिसको विराटनगर भी कहते हैं, तो वो बैराठ इसकी राजधानी थी। उसके बाद मत्स्य संघ, जब राजस्थान का एकीकरण हुआ तो उसमें एकीकरण का सबसे पहला चरण था, उसमें मत्स्य संघ बना था। कौन कौन से चार जिले शामिल थे? अलवर, भरतपुर, करौली और धौलपुर। मत्स्य क्या था? अलवर का दक्षिणी पश्चिमी भाग, और मत्स्य जो संघ है उसमें चार जिले शामिल थे, अलवर, भरतपुर, करौली और धौलपुर। उसके बाद आता है सूरसेन। सूरसेन में अलवर को इसमें से निकाल दीजिए तो ये पीछे जो तीन बचे ये हो जाते हैं शूरसेन, भरतपुर, करौली और धौलपुर। इसकी राजधानी क्या थी? मथुरा। शूरसेन की राजधानी क्या थी? मथुरा थी इसकी राजधानी। उसके बाद में जो डांग या बीहड़, जो चंबल नदी का जो अपवाह क्षेत्र है, ये आपको यहाँ जो दिख रहा है डांग, ये जो डांग आपको दिख रहा है, ये डांग क्या था? चंबल नदी का जो बहाव क्षेत्र है, जहाँ चंबल नदी बहती थी तो बड़े बड़े बीहड़ों का निर्माण हुआ। चंबल इसको क्या कहते हैं? डाकुओं की शरण स्थली भी कहते थे। चंबल को इसकी जो बीहड़ है, इनको क्या कहते हैं? डाकुओं के शरण स्थली भी कहा जाता था। तो ये बीहड़ का या डांग का क्षेत्र कौन सा था? इसमें से भरतपुर को भी निकाल दीजिए और पीछे सवाई माधोपुर जोड़ दीजिए तो करौली, धौलपुर और सवाई माधोपुर, ये तीन जिले डांग में थे। सबसे पहले हमने देखा क्या मत्स्य, तो अलवर का दक्षिणी पश्चिमी भाग था, उसको कहते थे मत्स्य, जिसकी राजधानी थी बैराठ। उसके बाद मत्स्य संघ क्या था? मत्स्य संघ था कि राजस्थान का जब एकीकरण हुआ तो उसका जो प्रथम चरण जब बना तो उसमें चार जिले सम्मिलित हुए थे, अलवर, भरतपुर, करौली और धौलपुर। फिर शूरसेन क्या था? भरतपुर, करौली और धौलपुर। और फिर अंत में हमने पढ़ा डांग या बीहड़ का क्षेत्र, जो चंबल नदी का अपवाह क्षेत्र है, वहाँ चंबल नदी बहती है तो बड़े बड़े बीहड़ों का निर्माण करती हुई चलती है, तो उसको डाकुओं की शरण स्थली भी कहते हैं डांग या बीहड़ को। तो डांग या बीहड़ कहाँ स्थित था? करौली, सवाई माधोपुर और धौलपुर। सबसे ज़्यादा डांग बीहड़ कहाँ स्थित है? तो सर्वाधिक बीहड़ है सवाई माधोपुर में। सर्वाधिक बीहड़ कहाँ स्थित है? सवाई माधोपुर में स्थित है। ठीक है, तो सबसे पहले हमने पढ़ा मेवात, मेवल, उसके बाद मारवाड़, मेवाड़, मारवा, मेरवाड़ा, फिर हमने पढ़ा मत्स्य, मत्स्य संघ, शूरसेन, डांग और या बीहड़। चलिए आगे चलते हैं। अब ये जो हमारा जो एक राजस्थान के हम भौतिक प्रदेश में भी पढ़ते हैं, जो चार जिले सम्मिलित है ये वाले, कोटा, बूंदी, बारां और झालावाड़। कोटा, बूंदी, बारां और झालावाड़, इनको सम्मिलित रूप से क्या कहा जाता था? इनको सम्मिलित रूप से हाड़ौती कहा जाता था। कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़ को क्या कहा जाता था? हाड़ौती कहा जाता था। कोटा, बूंदी, बारां और झालावाड़ को जब जो राजस्थान का भौतिक विभाजन पढ़ेंगे तो उसमें राजस्थान के भौतिक प्रदेश पढ़ेंगे तो उसमें जो ये होगा हाड़ौती प्रदेश, वो उसमें मैं आपको फिर बता दूंगा। कोटा, बूंदी, बारां और झालावाड़, ये चार जिले हाड़ौती प्रदेश कहलाते थे। इसी के पास था एक हया है, हया है। कोटा और बूंदी को क्या कहते थे? हया है क्षेत्र के नाम से जाना जाता था। तो चार जो जो जिले में चार जिले सम्मिलित थे, कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़, इनको तो कहते थे हाड़ौती, और कोटा और बूंदी दो को कहते थे हया है। उसके बाद देखते आगे सपाद लक्ष्य, अजमेर का प्राचीन नाम था सपाद लक्ष्य, और जाबालीपुर मैंने आपको बता दिया जालोर। ये जो अजय मेरू लिखा हुआ है, अजय मेरू भी अजमेर को ही कहते थे। उसके बाद में जो सपाद लक्ष्य, सपाद लक्ष्य, ठीक है। तो अजमेर के दो नाम थे, कौन कौन से? एक तो अजय मेरू और एक सपाद लक्ष्य। तो ये आपको एक बार फिर ध्यान में रखना है। उसके बाद में हम ये देखते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है ढूंढाड़, यहाँ पे एक ढूंढ नदी बहती थी, तो जो ढूंढ नदी का जो अपवाह क्षेत्र था वो कहलाता था ढूंढाड़। ढूंढाड़ में क्या कहलाता है? जयपुर के आसपास का क्षेत्र, इसमें दौसा भी सम्मिलित है, जयपुर, दौसा, ठीक है, जयपुर के आसपास का प्लस इसमें आप दौसा और टोंक का भी कुछ भाग शामिल कर सकते हैं। तो ढूंढाड़ क्या था, यहाँ पे ढूंढाड़ी बोली बोली जाती है। तो ढूंढाड़ क्या है, जयपुर के आसपास का जो क्षेत्र है उसमें उसको और साथ में दौसा और टोंक को भी शामिल कर लीजिए। तो यहाँ पर ढूंढ नदी का जो अपवाह क्षेत्र था आप उसको कहते थे ढूंढाड़, यहाँ पर ढूंढाड़ी बोली बोली जाती है। अब उसमें एक देखिए खैराड़, खैराड़ क्या है, भीलवाड़ा व टोंक का वो क्षेत्र जो बनास बेसिन में स्थित है। यहाँ पर बनास बेसिन बहती है, ये यहाँ पर खैराड़ आपको दिख रहा है। तो भीलवाड़ा और टोंक का जो वह हिस्सा जो बनास बेसिन में स्थित है, ये यहाँ पर टोंक और यहाँ भीलवाड़ा, यहाँ पर बहती है बनास नदी। तो भीलवाड़ा और टोंक का वह भाग जो बनास नदी बेसिन में स्थित है, भीलवाड़ा व टोंक का वह क्षेत्र जो बनास नदी बेसिन में स्थित है, उसको हम क्या कहा जाते थे, खैराड़ कहा जाता था। अब उसके बाद में ऊपरमाल, ऊपरमाल का है चित्तौड़गढ़ के भैंस रोड, ये यहाँ पर चित्तौड़गढ़ था, चित्तौड़गढ़ के भैंस रोड से भीलवाड़ा के बिजोलिया के बीच का जो क्षेत्र, यहाँ पर भीलवाड़ा, तो ये जो क्षेत्र था चित्तौड़गढ़ के भैंसरोडगढ़ और भीलवाड़ा के बिजोलिया के बीच का जो क्षेत्र था उसको क्या कहा जाता था, उसको कहा जाता था ऊपर माल का, ऊपर माल का पठार कहते थे, ठीक है, ऊपर माल का पठार कहा जाता था। और ये जो कांठल है, कांठल किसको कहते थे, प्रतापगढ़ को, ये रहा यहाँ पर कांठल, प्रतापगढ़ को कहा जाता था। कांठल की गंगा यहाँ पर माही नदी प्रवेश करती है, जो हम अफवाह तंत्र पढ़ेंगे तो माही नदी को हम माही नदी के उपनाम में पढ़ेंगे तो उसको कांठल की गंगा भी कहा जाता था। तो कांठल क्या है, कांठल किसको कहते थे, प्रताप प्रतापगढ़ को कहते थे। तो लगभग हमने काफ़ी इसके जो नाम पढ़े, अब कुछ ऐसे नाम हैं जो उसमें बच गए और हमने इसमें डिस्कस नहीं किए, तो वो देख लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले हमने जो <clears throat> discuss नहीं किया वो था ताम्रवती। ताम्रवती प्राचीन नगरी थी, आहड़ सभ्यता थी, राजस्थान में स्थित एक प्राचीन आहड़ सभ्यता स्थित थी, उसको कहते थे ताम्रवती। आहड़ जो थी, आहड़ सभ्यता, उसको कहते थे ताम्रवती नगरी। और ये आहड़ सभ्यता कहाँ स्थित थी, तो ये आहड़ सभ्यता उदयपुर में स्थित थी। कहाँ स्थित थी आहड़ सभ्यता, तो उदयपुर में स्थित थी। तो सबसे पहले हमने ताम्रवती नहीं देखा इसमें लिस्ट में, तो ताम्रवती क्या है, आहड़ सभ्यता को कहते थे, और आहड़ सभ्यता कहाँ स्थित थी, उदयपुर में स्थित थी। और उसके बाद में गोपाल पाल रह गया था, जो वर्तमान करौली है, ठीक है, जो करौली है उसी को क्या कहा जाता था, गोपाल पाल, ठीक है, करौली का ही प्राचीन नाम क्या था, गोपाल पाल। और फिर ये एक था थड़ी, थड़ी जो क्षेत्र है बीकानेर और चूरू का जो क्षेत्र है, जो थोड़ा ऊपर उठा हुआ क्षेत्र है, थड़ी किसको कहा जाता था, बीकानेर और चूरू। मैं यहाँ लिख देता हूँ उसको थड़ी को, थली में कौन से दो जिले शामिल थे? बीकानेर और चूरू। ठीक है, थली में कौन से दो जिले शामिल थे? बीकानेर और चूरू। उसके पास में आपको ये दिख रहा है उपकेश पट्टन। तो ये जो, जो जोधपुर का एक जो कस्बा है ओसियां, जोधपुर का एक जो कस्बा है ओसियां, उसमें है उपकेश पट्टन, उसी को कहा जाता था, ओसियां को उपकेश पट्टन कहा जाता था। तो कौन कौन से जो हमने डिस्कस नहीं किया, सबसे पहला ताम्रवती आठ सभ्यता को कहते थे। आठ सभ्यता वर्तमान में कहाँ है? उदयपुर में स्थित है। फिर उसके बाद हमने देखा थली, तो थली कहाँ स्थित है? बीकानेर। और जो चूरू का जो थोड़ा ऊपर उठा हुआ क्षेत्र है वो थली कहलाता था। और जो ये था अपना उपकेश पट्टन, उपकेश पट्टन किसको कहा जाता था? ओसियां को कहा जाता था। बाकी थोड़ा बहुत जो है ये जैसे ब्रजनगर है, ये इसको कहते थे झालरा पाटन को। झालावाड़ का जो इलाका है झालरा पाटन, जहाँ से जो हमारे पूर्व मुख्यमंत्री है वसुंधरा राजे वो चुनाव लड़ते हैं झालरा पाटन। तो ब्रजनगर किसको कहा जाता था? झालरा पाटन को कहा जाता था। तो लगभग इसके सारे हो गए। आप इन चीज़ों को सबसे एकदम कंठस्थ कर लीजिए, बार बार इनको मैप में देखने की कोशिश कीजिए। ये जो मैप है इसको देखिए और मैप में इसको याद रखने की कोशिश कीजिए। और जो हमारा आज जो राजस्थान की जो सामान्य स्थितियाँ विस्तार जो था, जो कल हमने राजस्थान के जिलों के नाम, सॉरी अक्षांश देशांतर जिलों के नाम, क्षेत्रफल वगैरह वो हमने देखा था। तो राजस्थान की सामान्य स्थितियाँ विस्तार आज हमारा टॉपिक कंप्लीट हो गया। अगली जब हम क्लास में मिलेंगे तो हम राजस्थान के जो है भौतिक प्रदेश उनको पढ़ेंगे। तो जुड़े रहिए Meezag Academy के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से और इनकी जो निःशुल्क क्लासेज हैं उनका लाभ उठाइए। इस चैनल को दोस्तों के साथ अपने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इसको सब्सक्राइब कीजिए ताकि ये जो वीडियो है वगैरह आप सारे देख सकें। धन्यवाद।